नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बेहतर होंगे, सकुशल होंगे। दोस्तों आज आपकी सुबह की शुरुआत एक गुड न्यूज़ से करते हैं। खबर इतनी अच्छी है जो आपके दिल को खुश कर देगी। किसी भी भाई को आज तक साइबर अपराधियों की वजह से, साइबर ठगों की वजह से थोड़ी सी भी परेशानी हुई है तो उनके दिल को ये खबर सुकून पहुंचाने वाली है। इस बार आपकी खुशी का कारण बनी है दिल्ली पुलिस की एक बहुत बड़ी कार्रवाई, और कार्रवाई ब्लैकमेलर्स की ऐसी नस पे की है ना, अगर ऐसी कार्रवाई लगातार होने लग जाए तो भाई ये काम ही बंद हो जाएगा। मेवात से न्यूड वीडियो कॉल ब्लैकमेलिंग का सिस्टम खत्म हो जाएगा, ओएलएक्स की ठगी का सिस्टम खत्म हो जाएगा, फ्रॉड जो ये लोन एप्लीकेशंस हैं इससे लोगों को फंसाया जाता है वो सिस्टम खत्म हो जाएगा। खबर है कि दिल्ली पुलिस ने ऐसे गिरोह को अरेस्ट किया है, ऐसे गिरोह को गिरफ्तार किया है जो पिछले एक दो साल में पचास हजार से अधिक फर्जी सिम मेवात एरिया में पहुंचा चुके थे। दोस्तों दिल्ली पुलिस ने ऐसे कारोबारियों को अरेस्ट किया है, असम के जो रहने वाले थे और मेवात के राजस्थान, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के जो मेवात एरिया आता है वहां फर्जी सिम सप्लाई करने का ये कारोबार करते थे और अब तक पचास हजार से ज़्यादा फर्जी सिम ये मेवात एरिया में भेज चुके थे। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों मैं बता दूं, सबसे खतरनाक जो काम है वो ये फर्जी सिम का ही है। ब्लैक साइबर अपराधी, साइबर अपराधी पता है कब बनता है? जब उसके पास एक फर्जी सिम होती है। उसके क्राइम का सबसे पहला स्टेप फर्जी सिम प्राप्त करना होता है। जब फर्जी सिम उसे मिल जाती है तो ही अपने वो काम को, अपने गलत काम को अंजाम दे पाता है। पुलिस को चकमा देने के लिए ये लोग क्या करते हैं, असम से, उड़ीसा से जारी किए हुए सिम, वहां के एक्टिव सिम को राजस्थान के भरतपुर, अलवर, दौसा जिले में बेचा जाता है, हरियाणा के नूंह, पलवल जिले में बेचा जाता है और कुछ यूपी का मथुरा वाला क्षेत्र आता है जहां पर यह फर्जी सिम कार्ड्स जो साइबर अपराधी हैं उनको बेचे जाते हैं। चार से पांच हजार रुपए की कीमत में ये सिम कार्ड उनको बेचे जाते हैं। तो दिल्ली पुलिस ने ऐसे ही एक कारोबार करने वाले कुछ लोगों को अरेस्ट किया है जो फर्जी डॉक्यूमेंट से प्रीपेड सिम कार्ड का धंधा करते थे, एक्टिव करवा के उनको बेचते थे। ठीक है, और खबर जो छपी थी उसको बताता हूं मैं आपको। फर्जी डॉक्यूमेंट से प्रीपेड सिम कार्ड का कारोबार करने वालों को दिल्ली पुलिस ने किया गिरफ्तार, बेचे पचास हजार से ज्यादा सिम।
समझ रहे हैं दोस्तों, पचास हजार फर्जी सिम, यानी कि पुलिस चकमे में रहे, पुलिस को चकमा दे सकें, यही कारण है कि वो इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि पुलिस उनको नहीं पकड़ पाएगी। पर उनको पता नहीं है अपराधी कितना भी बड़ा हो, रहता पुलिस के नीचे ही है। ठीक है, वो कौन सी फिल्म का डायलॉग है ना, वो कितना भी बड़ा हो जाए रहेगा उसके नीचे ही, कितने भी भारी हो जाए। तो वही वाला काम है कारोबारी, ये जो अपराधी है ये भी कितने भी भारी हो जाएं रहेंगे पुलिस के उसके नीचे ही। अच्छे से समझ लीजिए। दिल्ली पुलिस ने असम के ऐसे गिरोह को गिरफ्तार किया जो फर्जी डॉक्यूमेंट के जरिए प्रीपेड सिम खरीदकर बेचा करते थे। दिल्ली पुलिस ने पांच लोगों को गिरफ्तार किया है। यह गिरोह बीते डेढ़ साल में साइबर क्रिमिनल, जालसाजों और बदमाशों को पचास हजार से ज्यादा सिम कार्ड बेच चुके थे। सोच लीजिए दोस्तों, कितनी बड़ी कार्रवाई दिल्ली पुलिस ने की है। दिल्ली पुलिस की साइबर सेल ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए असम से ऐसे गिरोह को गिरफ्तार किया जो फर्जी डॉक्यूमेंट के जरिए प्रीपेड सिम खरीदकर आगे महंगे दामों पर बदमाशों, फेक कॉल सेंटर चलाने वाले गिरोह और साइबर क्रिमिनल को बेचते थे। पुलिस ने इनके पास से 760 सिम कार्ड, 10 मोबाइल और 40 फर्जी आइडेंटिटी कार्ड बरामद किए। पुलिस ने जब उन लोगों को गिरफ्तार किया तो उन, अ, जो अपराधी थे उनके पास से 760 तो सिम कार्ड मिले, 10 मोबाइल मिले और 40 फर्जी आई कार्ड मिले, जो लोगों के हासिल उन्होंने किए होंगे कहीं से भी। तो ये इतना बड़ा भयंकर ये, अ, गिरोह काम कर रहा था। इसके अलावा पुलिस के मुताबिक मुखबिर से एक शख्स के पास फर्जी सिम कार्ड होने की सूचना मिलने के बाद नॉर्थ वेस्ट डिस्ट्रिक्ट की साइबर सेल के इंस्पेक्टर संजय कुमार ने अपनी टीम के साथ रेड मारकर वीरेंद्र सिंह नाम के शख्स को गिरफ्तार कर लिया। इससे पूछताछ के बाद पुलिस ने इसके तीन और साथियों को गिरफ्तार कर कुल 760 प्रीपेड सिम बरामद किए। वीरेंद्र ने पुलिस को बताया कि ये असम के रहने वाले उस्मान से असम से ये प्रीपेड सिम कार्ड मंगवाता था और अपने इन तीनों साथियों की मदद से असामाजिक तत्वों को बेचता था। मतलब देख रहे हो, ये वीरेंद्र कोई था जो सिम का कारोबार करता था, दुकान वाला होगा कोई वीरेंद्र सिंह, और ये असम का कोई उस्मान नाम के किसी व्यक्ति से ये सिम कार्ड मंगवाता था। उस्मान का काम था कि असम की लोगों की आईडी से, समझिए दोस्तों, पुलिस मतलब पूरी क्रोनोलॉजी समझिए, समझ के देखिए कि सिम कार्ड उस्मान से मंगवाए वीरेंद्र ने, जो असम का रहने वाला है, असम के उस्मान से पिछले डेढ़ साल में पचास हजार फर्जी सिम कार्ड असम की आइडेंटिटी से मंगवाकर दिल्ली में रहने वाले वीरेंद्र ने राजस्थान के अलवर, भरतपुर, दौसा, हरियाणा के नूह, पलवल, यूपी के मथुरा और दिल्ली एनसीआर के नोएडा, इन क्षेत्र में सप्लाई करता था साइबर अपराधियों को, साइबर न्यूड वीडियो को, ब्लैकमेलिंग का फ्रॉड करने वालों को, फर्जी लोन एप्लीकेशन वालों को और ओएलएक्स का फ्रॉड करने वालों को। यह पूरी इनकी प्लानिंग है। पुलिस मतलब धूल फांकती रहेगी असम में, क्योंकि सिम कार्ड असम का, असम जाकर पता चलेगा <coughs> कि जिसकी आईडी से वो सिम कार्ड लिया गया उसे तो कुछ पता ही नहीं है। असम से पुलिस दिल्ली आएगी, दिल्ली आकर फिर उसका नेटवर्क टाइप मतलब चेक करेगी, तब पता चलता है अपराधी पकड़ा कहां से जाता है, राजस्थान के अलवर से, राजस्थान के मतलब मेवात क्षेत्र से अपराधी पकड़ा जा रहा है, सिम की लोकेशन दिखा रही है असम की पुलिस को यही चकमा देना है इतने सालों से ही। तो ये इनकी पूरी क्रोनोलॉजी है जिसको दिल्ली पुलिस ने ध्वस्त किया। इसके लिए दिल्ली पुलिस दोस्तों बधाई की पात्र तो है, साथ में वो मुखबिर भी बधाई का पात्र है जिसने पुलिस को सूचना दी कि वीरेंद्र सिंह ऐसा काम करता है। तो दोस्तों यही पुलिस इसीलिए कहती है कि हमारी आंख और कान समाज है, लोग पुलिस की आंख और कान होते हैं, यह आप समझ लीजिए। अगर आपके आसपास भी कोई इस तरह का गैर कानूनी काम कर रहा है, आप पुलिस को सूचना देने से डर रहे हैं, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको गारंटी देते हैं कि आपकी पहचान को बिल्कुल गुप्त रखा जाएगा और जरूरत पड़ी तो आपको सुरक्षा भी मुहैया करवाई जाएगी कानूनी तरीके से। पर अपनी आंखों के सामने होते हुए अपराध को देखने वाला भी उतना ही अपराध का भागीदार होता है जितना वो अपराधी जिस अपराध को कर रहा होता है। तो कभी भी अपराध को सहन करने की बजाय उस अपराध और उस अपराधी के खिलाफ बगावत कीजिए, उसकी शिकायत पुलिस में कीजिए, 1930 पर फोन करके बताइए। और भी पुलिस के कई नंबर रहते हैं। पुलिस आपकी गोपनीयता को बिल्कुल डिस्क्लोज नहीं करेगी, आपकी जो प्राइवेसी है उसको मेंटेन करके रखेगी। ऐसी गारंटी, ऐसा भरोसा मैं आपको दिलवाता हूं दोस्तों। तो दिल्ली पुलिस ने जो कार्रवाई की है इसके ऊपर आपकी जो भी राय है वो नीचे कमेंट्स बॉक्स में जरूर हमसे साझा करें। आप क्या सोचते हैं, दिल्ली पुलिस को क्या कहना चाहेंगे? वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर कीजिए, अपनी अच्छी अच्छी कमेंट्स भी कमेंट्स बॉक्स में कर दीजिए। आज के इस वीडियो में इतना ही। जल्द मिलते हैं दोस्तों नया वीडियो लेकर नई जानकारी के साथ। रखिए तब तक अपना ख्याल। जय भीम, जय हिंद की सेना साथियों।